हेलो एब्रिवन आज हम इस वीडियो में करेंगे चाप्टर नेबर 4 वाद्रिक एक्सराइज 4.2 के कोश्चिंज हमने अपनी प्रीजियो में भी इसी एक्साइज से कोश्चिंज डिसकस कर रहे थे उस वीडियो का लिंख हम नीचे दिस्क्रिप्शन बॉक्स बे दे रहे हैं तो चलिए करते हैं शिरू कोश्चे में आप फाइल हमें यहाँ आपर स्टेट्मेंट दे रखी है दे एल्टिट्यूड ऑफ राइप्राइंगल इस सेवन सेंटिमेटर लेस दने इस बेस वो कहता जो एल्टिट्यूड है जो परपांडिकलर है एक राइंगल ट्राइंगल हमने सेंटिमीटर क्यो लिया क्योंकि अगले लाइन देखो इफ अ हाई बोड़ना जुक्री धें क्षरिमेटर वां चाहिं है जो है आप लएस माइनस सेंटिमीटर और इसके इलाब हमें हाई हो जैंटिट्यूड क्या क्यों जूआए है इस तो जो कहम होई सेंटिमेटर के तो find the other two sides, other two sides means base और altitude हमने निकालना है, देखो, हमने python और उस्थियूरम पढ़ी हुई है, जिसमें हमने पढ़ रखा है, hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, so by python और उस्थियूरम, hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, यहाँ पे हम hypotenuse, perpendicular और base की value जो है, वो फिट करवा देगे, hypotenuse की value कितनी है, 13, पर perpendicular हमने लिट करा है, x minus 7 और base is x square, यहाँ पे तो बन गया 169, और right hand side पे formula लग रहा है, a minus b के whole square का, so यहाँ पे बन जाएगा x square plus 7 square minus 2 into x into 7 plus x square, so यह तो बन गया x square plus 49 minus 14 x plus x square, left hand side पे है 169, ऐसे करते हैं सारे elements, सारे terms हम left hand side पे लिए आते हैं, तो signs हो जाएगे change, तो जो तो positive में है, जैसे 2 x square positive में है, जब आप उसको left hand side लाओगे, वो negative में change हो जाएगा, जो negative है, वो positive में, और जो positive है, वो negative में, right hand side पे बच गया 0, so यहाँ पे आ गया, minus 2 x square plus 14 x, 169 में से 49 subtract करा, यह तो बन गया 120 is equals to 0, यह सारी terms जो है, 2 से divisible हैं, और x square के साथ minus भी multiply हो रहा है, so ऐसे करते हैं, minus 2 common निकाह देते हैं, पूरी bracket में से, अंदर देखते हैं, क्या बचेगा, x square के साथ minus 2 multiply हो रहा था, वो तो चला गया बाहर, इसको हमने minus 2 से divide करा, यहाँ पे बच गया minus 7 x, इसको हमने minus 2 से divide करा, यहाँ पे बन गया minus 60, यह minus 2 bracket के बाहर multiply हो रहा है, अगर हम इसको right hand side ले जाएंगे, तो divide हो जाएगा, so 0 divided by minus 2 is 0, so यहाँ पे बन गया x square minus 7 x minus 60 is equal to 0, अब next step होएगा, mid term splitting करके factorization करना, और answer find out करना, यहाँ पे हमारे पास quadratic equation जो है, वो यह बन चुकी है, हमने करनी है, mid term splitting, mid term को ऐसे दो parts में करेंगे, ताकि extremes की multiplication बन जाए, और उसको addition subtraction करने पे, mid term जो है, वो वापस आ जाए, यहाँ पे जो best fit terms बैट रही हैं, वो है, minus 12 x plus 5 x, why, उसका reason, देखो, minus 12 x plus 5 x, जब यह subtract होएगा, तो minus 7 x बनेगा, दूसरी बात, जब इनको multiply करेंगे, तो 12 into 5, 60, साथ में यहाँ पे minus है, तो यह बन जाएगा, minus 60 x into x is x square, और extremes की multiplication करने पे भी, minus 60 x square आ रहा है, तो यहाँ पे mid term को, हमने इन दो parts में, split कर दिया, अब देखिए, पहली दो terms में से x common आ गया, अंदर बच गया x minus 12, next two terms में से 5 common आ गया, that means यहाँ पे यह दोनो terms 5 से divisible है, यहाँ बच गया x minus, जब हमने 60 को 5 से divide करा, तो हमारे पास 12 बच गया, इन दोनों में से x minus 12 वाली bracket common, अंदर बच गया x plus 5, तो हमारे पास यह दो factors आए, बारी बारी से हम दिन दोनो factors को equal to 0 करेंगे, और x की value find out करेंगे, तो चल यह देखते हैं क्या बनेंगी, यहाँ पे हमने लगा ली line, एक बारी x minus 12 को 0 करा, एक बारी x plus 5 को 0 करा, यहाँ पे minus 12 है, right hand side पे जाकी, यह plus 12 में change हो जाएगा, यहाँ पे plus 5 है, right hand side पे जाकी, यह minus 5 में change हो जाएगा, अब उसने तो बोला था, find the other two sides, और x हमने माना था base को, कभी भी किसी side की dimension जो है, वो negative नहीं हो सकती, so that means, जो यह x की value minus y y है, इसको हम कर देंगे reject, तो यह तो value होगी जी, that means x की value कितनी acceptable है, 12, तो यह x कौन था, base, तो altitude कितना हो जाएगा, उसको हमने माना था, x minus 7, तो वो हो गया 12 minus 7, that is equals to 5, so हम यहाँ पे लिख सकते हैं, therefore, जो base है, उसकी dimension होगी, 12 cm, और जो altitude है, altitude means perpendicular, altitude means height, उसकी value हमने निकाली, x minus 7, that is 5 cm, so this is the answer of question number 5, यहाँ पे हमें question number 6 की statement दे रखी है, अ cottage industry पड़ी उससा certain number of pottery articles, in a day, it was observed that on a particular day, that the cost of production of each article in rupees, was 3 more than twice the numbers of articles produced on that day, if the total cost of the production on that day was rupees 90, find the number of articles produced, and the cost of each article, वो कहता, एक cottage industry है, जो pottery articles बनाती है, हमने क्या अब्जर्ब कर रहा, कि जो एक article की cost है, एक pottery article की cost है, वो 3 more, 3 more means 3 plus, किससे नांगा twice, twice means double, किसका double, the number of articles produced on that day, जितने articles उस दिन produce होए थे, उनका अगर हम double कर दे, और उसमें 3 add कर दे, वो बन जाए की जी, cost of each article, वो केता, if the total cost, जितने भी आपने potary articles produce करे उस दिन, जो total cost बनी है, वो है, rupees 90, find the numbers of article produced, and the cost of each article, एक तो हमने ये find out कर रहे है, कि कितने article produced हुए, और दूसरा हम ये find out करना है, कि cost हर article की कितनी है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर let कर लेते हैं, let the number of articles produce, कितने article हमने उस दिन particularly produced करे हैं, वो हम let कर लेंगे है, एक्स, दूसरी पाप, cost of each article, हर article की cost के बारे में, उसने यहाँ पे एक hint दे रखा है, यहाँ पे एक statement दे रखी है, कि जो cost है न, वो 3 जादा है, 3 more है, किसे दान दर twice in number of articles produce on डाले, जितनी production हुई, अगर हम उसका double कर दे, double means twice कर दे, that means 2 into x, और इसमें add कर रहाना है, add means जादा है, कितना जादा है, 3 जादा है, तो जी cost होगी, 1 article की 2x plus 3, यह 1 article की cost है, हमने कितने बढ़ actions करी, कितने articles उसन cottage industry ने पड़ी उसका है, x, so that means, जो total cost बने की, वो तो होजे की, x into 2x plus 3, यह तो बन की, x into 2x is 2x squared, plus x into 3x is 3, और इस total cost उसने भी बता रखी है, वो कितनी बता रखी है, 90, so that means, इस total cost को हम 90 की equal कर आ देगी, अब क्यों हो रिगा, जो terms उदर add हो रही है, अगर आप उनको left hand side ले आओगे, तो वो subtract हो जाएगी, तो यहाँ पे बन गया, 90 minus 2x squared, minus 3x is equal to 0, no doubt, x squared का जो coefficient है, वो positive रखना है, यहाँ पे x squared का coefficient जो है, वो negative आ रहा है, है ना, तो negative sign हमने सारी bracket में से common निकाला, fine, यहाँ पे बन गया, 2x squared positive में, 3x भी positive बड़ जो 90 है, और वो negative में change हो रहा, fine, क्योंकि bracket के बार negative लगा हुआ है, जब आप यही negative अंदर लेकि जाओगे, तो यहाँ पे minus 2x squared बनेगा, minus के साथ 1 multiply करवा गते हैं, fine, that means हमने minus 1 जो है, bracket में से common निकाला है, अब यहाँ पे minus 1 bracket के साथ multiply हो रहा है, अगर आप उधर ले जाओगे, right hand side पे तो 0 से क्यों हो जाएगा, divide, और 0 divided by minus 1 है 0, तो यहाँ पे आ गया, 2x squared plus 3x minus 90, अब हमने mid term splitting करनी है, mid term splitting करके, 2 terms ऐसे लेके आने हैं, कि उन 2 terms की multiplication करें, तो extremes की multiplication आए, तो पहले तो extremes की multiplication देखते, क्या होईगी, यहाँ पे हैं यह 2x squared, और यहाँ पे हैं minus 90, जब आप 2x squared को minus 90 से multiply कर आओगे, तो बनेगा minus 180x squared, है ना, और mid term है 3x, तो यहाँ पे जो best fit term आ रही है, देखो, mid term खुद positive है, पर extreme की multiplication में आपको negative चाहिए, that means, बड़े वाला element आप positive रखो, छोटे वाला element आप negative रखनो, देखो, हमने यहाँ पे लिए 15x minus 12x, जब आप 15x minus 12x करोगे, तो 3x बनेगा, जब आप 15 को 12 से multiply करवाओगे, तो कितना आएगा, 180, x into x, x square, और एक positive रखनो एक negative है, तो बन कितना चाहिएगा, minus 180x square, और वही तो extremes की multiplication में आ रहा है, तो यहाँ पे यह mid term split हो गई, इसमें और इसमें, पीछे minus 90 है, उसको हमने as अंतर लिख लिख लिए, तो चलिए, यहाँ पे देखते हैं, x comma आ रहा है इन दोनों terms में से, तो यहाँ पे अंदर बच गया हमारे पास, 2x plus 15, और इन दोनों terms में से, यह दोनों terms divisible है, 6 से, और साथ में इन दोनों के पास negative का sign है, so that means minus 6 आ गया common, अंदर बच गया 2x plus, क्योंकि negative तो आप बाहर लेगे, जब आप 90 को 6 से divide करोगे, यहाँ पे आजएगा 15, is equals to 0, और इन दोरों में से, यह bracket 2x plus 15 common आ गी, और अंदर बच गया x minus 6, so यहाँ पे हमारे पास, यह दो factors जो है, बन गए है, अब हम बारी-बारी से, इन दोनों factors को करेंगे, 0 के equal, और x की value जो है, वो find out करेंगे, so यहाँ पे हमने एक बारी 2x plus 15 को 0 करा, यहाँ पे plus 15 है, जब हम इसको right-hand side पे ले जाएंगे, तो वो minus 15 में change हो जाएगा, x के साथ to multiply हो रहे है, x तो था number of articles produced, उसको हमने x लेट करा था, तो production तो negative नहीं हो सकती, नहीं production rational number की form में हो सकती है, तो यह तो हो गया जी, rejected, अब that means, जो x की value है, वो बन गई 6, x means, कितने units हमने एक डे में बढ़ियूश करे हैं, दूसरी बार, cost of each article, जो cost थी हर article की, वो तो थी 2x plus 3, so that is 2 into 6 plus 3, that is 2 into 6 is 12, 12 plus 3 is Rs. 15, so that means, जो cost है हर article की, वो Rs. 15 है, और number of articles produced on a particular day, that is 6 units, so this all we have sorted, को शेराबल 6, अगर आपको यह concept clear होता है, तो हमें कमेंट करके जुरूर विदाईएगा, and do not forget to press the bell icon, for latest notifications on our channel, thanks for watching,